हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं physics का एक बहुत important topic heating effect of electric current लेकर आया हूँ। इसी टॉपिक में मैं पावर के बारे में भी बताने वाला हूँ स्टूडेंट्स। तो चलिए स्टार्टिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ स्टूडेंट्स कि आखिर इसका, इस टॉपिक का इंपॉर्टेंस क्या है। तो स्टूडेंट्स ये देखिएगा, मैंने एक क्वेश्चन लिख रखा है यहाँ पे, ये 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है एसीएफ का। इसको हम अभी सॉल्व करेंगे थोड़ी देर बाद ये, लेकिन ये हीटिंग इफेक्ट पर ही बेस्ड क्वेश्चन है। और स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन है जो 2017 पे आया हुआ क्वेश्चन है। तो ये दो क्वेश्चन, मतलब एक क्वेश्चन हम ये मान सकते हैं कि एक क्वेश्चन हर साल इस टॉपिक से पूछ लिया जाता है। तो स्टूडेंट्स इसलिए वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहें, कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं जो कि बहुत ही सिंपल है, बस आप एक बार सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स थोड़ा टॉपिक को आप एक बार मैं एग्जांपल के हेल्प से बोलता हूं तो आपको पूरी बातें समझ में आ जाएगी। आपने घर में आयरन करते हुए देखा है, इस्त्री करते हुए देखा है, या आ, हीटर यूज किया हुआ है, या ओवन यूज किया हुआ है, तो ये सभी एक एग्जाम्पल्स हैं हीटिंग इफेक्ट का। क्या होता है कि आप जब स्विच ऑन करते हैं ओवन का, तो ओवन में जो कॉयल होता है वो हीट हो जाता है और उस हीट को हम अपने यूजफुल वर्क के लिए यूज कर लेते हैं। वैसे ही इमल्सन रॉड देखा होगा आपने, पानी आ, पानी गर्म करते हैं, स्विच ऑन किया, वो रॉड गर्म होता है जिससे पानी गर्म हो जाता है। तो अल्टीमेटली ये क्या है, ये इसी टॉपिक जो हम पढ़ रहे हैं ना उसका यूज है। तो ना पढ़ाई को आप जब भी किसी टॉपिक को पढ़ते हैं तो उसका डेली लाइफ में आप यूज समझेंगे ना तो आपको ये पढ़ाई बहुत आसान लगेगा स्टूडेंट्स, ठीक है। तो अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि जब हम इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई करते हैं किसी इक्विपमेंट में तो वो इक्विपमेंट गर्म हो जाता है। जैसे एक एक बात सुनिएगा, जैसे हम फैन को गर्म, फैन को चलाते हैं, जब फैन चलते हैं तो बहुत देर तक चलता है तो वो गर्म हो जाता है। जैसे मैं ही ये मोबाइल यूज कर रहा हूं अपना वीडियो बनाने के लिए, ये बहुत देर तक यूज होता रहेगा तो थोड़ा हीट हो जाएगा। तो कई बार क्या होता है, हम मशीन को जब चलाते हैं तो मशीन चलता है, उस इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करने से मशीन चलता है और कुछ इलेक्ट्रिसिटी का यूज या बोल सकते हैं हीटिंग के रूप में लॉस हो जाता है, ठीक है। और कई बार कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स बनाए जाते हैं जिसपे हीट का पूरा पूरा उपयोग किया जाता है। जैसे ओवन है, आपने हीट, उसमें एक हीटिंग कॉयल होता है, वो डायरेक्टली स्विच ऑन किया तो हीट हो जाता है, ठीक है। तो कई बार हीट का लॉस भी हो जाता है और कई बार उसी हीट को हम अपने उपयोगी कार्य के लिए उपयोग कर लेते हैं। तो आपके एसीएफ के सिलेबस में आप देखिएगा कि आ, आ, कुछ उसका उपयोग भी लिखा हुआ है, ये टॉपिक भी लिखा हुआ है और इसका कुछ उपयोग भी लिखा हुआ है। तो उपयोग का मतलब यह है कि इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आएंगे, वो क्वेश्चंस हम आपको अभी कराएंगे और उससे ही आपको समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली में क्या उपयोग है। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, बहुत ही सिंपल शब्दों में मैं बोल देता हूं क्योंकि ये नाइन्थ टेंथ में बोर्ड में पूछते हैं डेरिवेशन वगैरह, तो फिलहाल आपको डेरिवेशन करने की जरूरत नहीं है।
तो देखिएगा, इस पे मैं आपको एक, एक सिंपल सा बात समझा देता हूँ कि ये सपोज एक कंडक्टर है, ठीक है, कंडक्टर है ये, यहाँ से मतलब ये एक ऐसा है कि ये इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती है, ये एक सुचालक है। तो आप खुद सोचना, ठीक है, यहाँ से, यहाँ से एक क्या फ्लो हो रहा है, चार्ज फ्लो हो रहा है, क्यू बोल सकते हैं, और चार्ज फ्लो हो रहा है कितने समय के लिए, टी समय के लिए फ्लो हो रहा है। अब ये क्यू और आई मिल, क्यू और टी मिलके ही तो क्या बनता है, आई बनता है, मतलब करंट फ्लो हो रहा है यहाँ से। समझ, समझ गए आपको? जब चार्ज फ्लो होता है तो उसी को ही तो हम करंट बोलते हैं, ठीक है। चलिए ठीक है, देखते हैं। अब स्टूडेंट्स आप खुद सोचना कि आखिर ये हीट होता क्यों है, ठीक है। आप खुद सोचो, जब कोई चीजें टकराती, जैसे क्लैपिंग किए, ताली बजाए, आप घर में ताली, आप हाथ, दो हाथ को ताली बजाओगे तो थोड़ी देर बाद महसूस करोगे कि हीट थोड़ा प्रोड्यूस हो जाता है। तो एक्चुअली हीट कैसे प्रोड्यूस हुआ, कॉलिजन से प्रोड्यूस हुआ, जो, जो टकराया उससे कॉलिजन हुआ, उससे प्रोड्यूस हुआ। तो यहाँ पर क्या हो रहा होगा स्टूडेंट्स, ये कंडक्टर है, सुचालक है, और इसमें बहुत सारे छोटे-छोटे एटम है, है कि नहीं है, ठीक है। सिंपल सा एक एटम, बहुत सारे छोटे-छोटे छोटे-छोटे एटम है, और क्या है, इलेक्ट्रॉन है, ठीक है ना। तो जब इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है तो वो एटम से टकराता है, और इसी टकराने के कारण क्या प्रोड्यूस होता है स्टूडेंट्स, हीट प्रोड्यूस हो जाता है। तो ठीक है, ये हीट प्रोड्यूस होने का कारण है कोलिजन, ठीक है। किसके किसके बीच में कोलिजन हो रहा है, तो इलेक्ट्रॉन और कंडक्टर जो है उसके एटम के बीच में क्या होता है, कॉलिजन होता है। तो खैर ठीक है, ये तो बहुत सिंपल सी बेसिक बातें हो गई जो आपको मैंने समझाया। अब ये समझना, ये हीट को मैं एच से रिप्रेजेंट कर देता हूं, ठीक है। और एक्चुअली में यही क्या है, एनर्जी है। एक इसको हीट क्या है, हीटिंग एनर्जी तो बोलते हैं, तो एक प्रकार से एनर्जी कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। ये एच से रिप्रेजेंट किया। तो क्या आप ये कह सकते हैं क्या कि heat directly proportional to time, जितने देर तक करंट फ्लो होगा हीट उतना ही ज्यादा प्रोड्यूस होगा। सिंपल सी बात है, आप घर में इमल्सन रॉड को जितने देर तक जलाओगे उतना ही ज्यादा उसमें हीट प्रोड्यूस होता रहेगा, यदि आप उसमें कोई कंट्रोलर ना लगाएँ। यदि आयरन, घर में आयरन करते हैं, कपड़े को आयरन करते हैं, तो आप स्विच ऑन करते हैं तो वो जितने देर तक, अ, स्विच ऑन रहेगा उतने ही देर तक वो कॉयल गर्म होता जाएगा, बहुत ज्यादा गर्म हो जाएगा। इसलिए उसमें एक देखा होगा आपने कंट्रोलर रखा तो नॉब लगा रहता है। तो एनीवे मैंने क्या बता दिया, heat is directly proportional to time, ये तो बहुत सिंपल सी बात है। दूसरी बात समझा, heat is directly proportional to होता है रेजिस्टेंस। आप खुद सोचो स्टूडेंट्स, या यदि यहाँ पर क्या, क्या फ्लो हो रहा है, चार्ज फ्लो हो रहा है या करंट फ्लो हो रहा है। अब करंट को फ्लो होने में जितना ज्यादा रुकावट होगा उतना ही ज्यादा टकराव होगा, या ऐसा भी बोल सकते हैं जितना ज्यादा टकरा रहा है, जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन और एटम के बीच में कॉल्यूजन होगा उतना ही ज्यादा प्रतिरोध होगा और उतना ही ज्यादा हीटिंग इफेक्ट आएगा, उतना ही ज्यादा गर्म हो जाएगा। तो बहुत सिंपल सी बात हो गई। तो heat is directly proportional to R हो गया। अब अगली बात सुनना students, heat is directly proportional to I square होता है। अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है, देखो सिंपल सी बात सुनना, जब करंट फ्लो हो रहा है तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है। अब यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन है, तो स्टूडेंट्स आपको तो पता ही होगा, इन्फिनिटी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। इन्फिनिटी तो नहीं बोल सकते, लेकिन करोड़ों अरबों इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो एक्चुअली करंट का इफेक्ट डबल पड़ता है, डबल तो नहीं बोलेंगे, स्क्वायर से पड़ता है। तो ये सिंपल सा बात आप तीन याद रख लें तो बहुत ही आसान हो गया। तो अब आप क्या बोल सकते हो, H is equal to I square R T, ठीक है। तो ये याद रख लो, खत्म हो गया कहानी, ठीक है। H is equal to I square R T. वैसे स्टूडेंट्स इसका एक डेरिवेशन भी है, एक्चुअली मैं तो ये आपको समझाने के लिए बोला, बहुत सिंपल सा समझा भी दिया मैंने आपको। इसका एक सिंपल सा डेरिवेशन है, वो डेरिवेशन वैसे आपको करने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी आपको अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करना है तो मैं आपको बता देता हूं। आपको पता होगा स्टूडेंट्स, जो पोटेंशियल होता है वो W अपॉन क्यू होता है, होता है कि नहीं होता है? ये पोटेंशियल के लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है, आप उसमें से रिफर कर सकते हैं, ठीक है। या W is equal to क्या हो जाएगा, V into Q हो गया, ठीक है, volt potential into Q। Actually ये W क्या है, वर्क डन। क्या होता है, यदि ये करंट या चार्ज एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक यदि फ्लो होता है तो आपको कुछ ना कुछ काम करना पड़ेगा। यदि इस कंडक्टर में मैं एक बैटरी लगा दूं, ठीक है ना, एक बैटरी लगा दूं, तो बैटरी ही तो चार्ज को धक्का देता है ताकि वो आगे बढ़े। तो धक्का देने के लिए कुछ काम करना पड़ेगा। तो क्यू चार्ज को, क्यू चार्ज को V potential से यदि पुश किया जाए तो उस पर W काम करना पड़ता है। अब यहां देख लीजिए, V is equal to I R होता है, तो इस V के प्लेस में मैं क्या लिख लूं स्टूडेंट्स, I R लिख लेता हूं। और Q is equal to होता है I T, पता ही होगा, ठीक है, Q is equal to I T। और यदि आप इसको सॉल्व करते हैं तो ये क्या हो गया students, I square R T. तो ये सिंपल सा डेफिनेशन देखो कितना आसान है। तो चलिए, आपको डेरिवेशन तो कोई पूछेगा नहीं, आप केवल ये समझें heat is directly proportional to time, heat is directly proportional to R, heat is directly proportional to I square. अब आप देखना स्टूडेंट्स, मैं हीट, हीट मतलब ये एनर्जी है ना, हीटिंग एनर्जी है, हीट अपॉन टाइम कर लूं तो ये हो गया आई स्क्वायर are, हो गया कि नहीं। यहां से देखिए बहुत सिंपल सा फॉर्मूला मैंने बना लिया, ठीक है। अब देखिएगा स्टूडेंट्स, एच बाई टी, तो यही क्या होता है, पावर होता है students. Power is equal to क्या हो गया, आई स्क्वायर आर.
क्लियर हो गया क्या? Power is equal to I square R. या आप ऐसा बोल सकते हैं पावर इज इक्वल टू, देखो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, आई I R लिख सकता हूँ, और I is I R, I R के प्लेस पे मैं क्या लिख सकता हूँ स्टूडेंट्स, we, तो वी आई। तो power is equal to V I ऐसा भी बोल सकते हैं, या power is equal to H by T is equal to I square R, या H is equal to I square R T. सबसे यूजफुल फॉर्मूला ये है स्टूडेंट्स, बाकी तो बहुत सिंपल है। अब देखिएगा स्टूडेंट्स यहाँ पर ये एच, एच का यूनिट क्या होता है, तो ये हीट है, एनर्जी है, एनर्जी का यूनिट क्या हो गया, जूल होता है, पता ही होगा जूल। यही वैसे आपको पता होगा हीटिंग इफेक्ट, जूल का हीटिंग, हीटिंग इफेक्ट भी कहते हैं इसे, ठीक है। और ये देखिएगा यूनिट एच बाई टी क्या होता होगा, तो ये हो गया जूल प्रति सेकेंड, हो गया कि नहीं हो गया? मैं टी को यदि टाइम को सेकंड में लेता हूं तो जूल प्रति सेकंड, तो पावर का यूनिट क्या हो गया स्टूडेंट्स, जूल प्रति सेकंड। वैसे जूल प्रति सेकंड को ही हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, what कहते हैं, बोलते हैं ना वॉट, दस वॉट का बल्ब, बीस वॉट का बल्ब। तो एक्चुअली में वॉट का मतलब ये होता है जूल प्रति सेकंड, डब्लू से रिप्रेजेंट करते हैं। ये डब्लू और ये डब्लू अलग है ना, ये वर्क डन वाला है, ये वॉट है। मैं लिख भी देता हूं यहां पर वॉट. क्लियर हो गया, ठीक है। तो वॉट मतलब जूल प्रति सेकंड की एक सेकंड में कितनी जूल की एनर्जी प्रवाहित हो गई उसको हम वॉट से रिप्रेजेंट करते हैं, और ये पावर का एक यूनिट है। चलिए स्टूडेंट्स एक क्वेश्चन का प्रैक्टिस करते हैं। आपके सामने ये लिखा हुआ है क्वेश्चन है, चाहे तो आप खुद से बनाई ट्राई करें, दो वीडियो को दो मिनट पॉज कर लें, चाहे तो बना ले खुद से, अदरवाइज तो मैं तो बता ही रहा हूं, बट बेटर है कि आप खुद से बनाएं, ठीक है। एक इलेक्ट्रिक हीटर है, मैं इंग्लिश में क्वेश्चन लिखा हुआ हिंदी में डिक्टेट कर रहा हूं। एक इलेक्ट्रिक हीटर है operating at 220 volt, boils 5 litre of water in 5 minutes. मतलब एक मेरे पास में हीटर है, ठीक है, एक हीटर है और इसमें क्या भरा हुआ है स्टूडेंट, 5 लीटर वाटर भरा हुआ है, ठीक है, 5 लीटर का वाटर है और यहाँ से मैं कितने वोल्टेज सप्लाई किया, 220 वोल्टेज का करंट, अ, मतलब पोटेंशियल सप्लाई किया, ठीक है। और, अ, 5 लीटर वाटर है, 5 मिनट तक मैंने सप्लाई किया। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मैं कितने देर तक इसको हीट किया, 5 मिनट तक ही मैंने हीट किया, ठीक है। अब क्या बोलता है students, if it is used on 110 volt line it will boil the same amount of water in. मतलब अब मेरे पास में सेम अमाउंट ऑफ वाटर है, मतलब 5 लीटर का ही पानी, अ, बकेट में 5 लीटर वाटर रखा है। अब मैंने वोल्टेज सप्लाई किया कितना, 110 वोल्टेज सप्लाई किया, तो मुझे कितना समय लगेगा, यही तो क्वेश्चन है। बहुत सिंपल हो गया। तो देखो क्या फॉर्मूला यूज करने वाले हैं students, H is equal to I square R T, ये बस यूज कर लो।
अब यहाँ स्टूडेंट्स देखोगे क्वेश्चन में आई तो दिया नहीं हुआ है, क्वेश्चन में तो वोल्टेज दिया हुआ है, तो इस आई को आप रिप्लेस कर दो वी से, तो क्या लिख सकते हैं, V equal to I R होता है, तो आई के प्लेस पे आप लिख सकते हैं V by are का स्क्वायर लिख सकते हैं। यहाँ पे आर तो है ही है, यहाँ पे टी तो रहेगा ही रहेगा। तो अल्टीमेटली यदि आप इसको सॉल्व करते हैं तो we square are से आर कैंसिल हो जाएगा, एक आर और टी हो गया, यही हो गया एच। क्लियर हो गया क्या स्टूडेंट्स? ठीक है, अब आप देखना कि यदि हीटर एक ही है, ये एक हीटर है ना, हीट, हीटर ये एक हीटर है, यदि हीटर एक ही है तो क्या हीटर का रेजिस्टेंस चेंज होगा क्या? नहीं होगा चेंज, तो रेजिस्टेंस क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। ठीक है, अब देख लो H is equal to V square T by R, या आप इसको ऐसा भी कर सकते हैं students, H is directly proportional to V square T। मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि मेरे पास में दो केस है, दोनों केस को ले लो, डिवाइड कर दो। अब क्या हो गया, अब कैसे करेंगे स्टूडेंट्स, तो उतना ही हीट तो उतना ही लगेगा, तो आप ऐसा भी बोल सकते हैं कि we square, अब यहां पर वैल्यूज पुट अप कर लेते हैं, क्या लिखना होगा, heat is equal to V square, V, V मेरा कितना है स्टूडेंट्स, पहले केस में 220 वोल्ट है, तो 220 वोल्ट इंटू टाइम, टाइम कितना है स्टूडेंट्स, फाइव, फाइव मिनट्स, और एच और हीट तो सेम रहेगा। दूसरा हीट क्या, कितना वोल्टेज हो रहा है, 110 वोल्ट हो गया, 110 वोल्ट हो गया, इंटू कितना समय लगेगा, टी समय लगेगा। और यदि आप ये दो इक्वेशन लेते हैं और दोनों को इक्वेट करते हैं तो ये कितना हो जाएगा, 220 का square into five is equal to one one zero का स्क्वायर इंटू टी। ये वन टाइम्स, ये टू टाइम्स, टू टू ज़ा फोर, फोर टी, ये हो गया four into five is equal to T, या ये हो गया स्टूडेंट्स ट्वेंटी। तो कितना समय आ गया स्टूडेंट्स, ट्वेंटी। तो ये आपका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी मिनट्स। क्लियर हो गया क्या? बहुत ही सिंपल है स्टूडेंट्स। हाँ, अब आप देखिएगा, क्योंकि देखो वाटर है, सेम अमाउंट ऑफ वाटर है, तो उसको हीट करने में तो उतना ही समय लगेगा, ठीक है ना। वोल्टेज आपने चेंज कर दिया, तो पहले कितना समय लग रहा था, पहले लग रहा था पांच मिनट, अब आप खुद सोचो 220 वोल्ट है तो पांच मिनट लग रहा है। अब आपने वोल्टेज को कम कर दिया तो, अ, टाइम क्या हो जाएगा, ज्यादा लगेगा। कितना लगेगा, 20 मिनट लगेगा। अब आप स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन देख ले, खुद से बनाएंगे इस क्वेश्चन को, मैं आपके सामने लिखा हुआ है, आप इसको खुद से देख लो और सॉल्व कर सकते हो बहुत आसानी से, ठीक है। आपके सामने ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, कमेंट करके इसका आंसर मुझे बताएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं स्टूडेंट्स। मैं क्वेश्चन हिंदी में लिखा है, यहाँ पर आप इसको भी मैं डिक्टेट कर देता हूँ। किसी चार ओम प्रतिरोधक से प्रति सेकंड 100 जूल की ऊष्मा उत्पन्न हो रही है। मतलब आपको पावर दिया हुआ है स्टूडेंट्स, पावर कितना दिया हुआ है, 100 जूल प्रति सेकेंड, ठीक है ना, प्रति सेकेंड दिया हुआ है ना, प्रति सेकेंड 100 जूल की ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, मतलब मैं इसको पावर बोल सकता हूं 100 जूल प्रति सेकेंड, ठीक है। या आप इसको ऐसा भी बोल सकते हो हीट है, हीट मतलब एच बोल सकते हो इसको, एच कितना बोल सकते हो, 100 जूल बोल सकते हो, और टाइम दिया हुआ है एक सेकेंड, कुछ भी बोल सकते हो, ये आपके समझने की बात है। प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर ज्ञात करें, मतलब आपको V ज्ञात करना है। तो क्या स्टूडेंट्स, क्या फॉर्मूला होता है हमारे पास में, H is equal to I square R T होता है। तो H की वैल्यू कितनी दी हुई है, 100 दिया हुआ है, आई स्क्वायर मुझे नहीं पता, R कितना दिया हुआ है स्टूडेंट्स, आपको दिया हुआ है R 4 ओम दिया हुआ है, तो आपने यहाँ पर 4 लिख लिया, और T कितना दिया हुआ है स्टूडेंट्स, 1 दिया हुआ है। तो यहाँ से I आ जाएगा क्या, कितना करंट फ्लो हो रहा है, I आ जाएगा 100 डिवाइडेड बाय 4 मतलब 25, 25 मतलब यहाँ 25 ही लिख लेते हैं, और I की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 5 एम्पियर हो जाएगी स्टूडेंट्स, ठीक है, 5 एम्पियर हो जाएगी। लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है आपको, क्वेश्चन में पूछा है पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है, विभवांतर। तो V is equal to क्या होता है स्टूडेंट्स, I R होता है। I आपको पता चल गया 5, R कितना दिया हुआ है 4, तो 5 चौक कितना हो गया स्टूडेंट्स, 20 वोल्टेज आ जाएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, ये 20 वोल्ट का आंसर होगा। तो I hope आपको ये बहुत सिंपल सा टॉपिक समझ में आ गया होगा। हीटिंग इफेक्ट मतलब H और H is equal to I square R T. जितना जितना ज्यादा टाइम देंगे उतना ही ज्यादा H होगा, जितना ज्यादा रेजिस्टेंस होगा उतना ही ज्यादा H होगा, और I के स्क्वायर होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल H का। तो ठीक है, तो I hope आपको यहां तक की सारी बातें समझ में आ गई होंगी। Thank you very much.